नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पर BA 1st SEMESTER हमारा चल रहा था, कौन सा BA 1st SEMESTER। तो टाइपिंग में कुछ मतलब एरर आ रहा था, तो इस वजह से मैं आपके लिए ऐसे ही पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो बात करते हैं, क्योंकि कुछ पॉइंट्स होते हैं वो टाइपिंग में नहीं आ पाते हैं, तो इस वजह से कुछ छूट जाते हैं। तो अभी तक तो सिंपल थे वो पढ़ा रहा था, अब ये कुछ टाइपिंग में दिक्कत करेंगे तो इस वजह से डायरेक्टली आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। बिल्कुल आराम से आपको समझना है, ठीक है। तो हर चीज़ आपको समझ में आने वाली है। तो बात करते हैं BA 1st SEMESTER political science हम यहाँ पर कर रहे हैं कवर, पूरा की पूरा अपना कवर करने वाले हैं, जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। और बाद में जाकर जब आप कंपटीशन एग्जाम दोगे उसमें भी आपके लिए बहुत ही यूजफुल करेगा, ठीक है। तो आप अभी इसको अच्छे प्रकार से पढ़ोगे तो आप कंपटीशन एग्जाम कोई भी, चाहे सिविल एग्जाम दो चाहे कंपटीशन एग्जाम दो, ठीक है, तो उसमें क्या करेगा, आपके लिए फ़ायदा ही करेगा। तो आप अभी से अच्छा ही पढ़ें, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, BA 1st SEMESTER की बात करते हैं, political science यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और हम पहुंच चुके हैं यूनिट नंबर कहां पर, यूनिट नंबर 5 की ओर। तो यूनिट नंबर 5 का क्वेश्चन नंबर 1 ही है जो हम स्टार्ट करेंगे 16 से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देश सिद्धांतों में अंतर बताना है। देखो, मौलिक अधिकार हम पढ़ चुके हैं और राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी हम क्या कर चुके हैं, अभी पढ़ चुके हैं, ठीक है। इनके अंतर के बारे में देखेंगे। मौलिक अधिकार की बात करते हैं। मूल संविधान में हमारे जो मौलिक अधिकार थे वो कितने थे, मूल संविधान में आपसे पूछता है तो मूल संविधान में मौलिक अधिकार 7 हुआ करते थे। अगर वर्तमान की बात करेगा तो वर्तमान में कितने हैं, 6 हैं, जो हम संपत्ति के अधिकार को कहाँ पर कानूनी अधिकार बना दिया है, इसी वजह से हमारे 6 रह गए हैं, ठीक है। और जो संपत्ति का अधिकार हुआ था वो हुआ था चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के तहत। कौन सा, चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के तहत क्या करा दिया, इसको कानूनी अधिकार बना दिया, ठीक है। और इकतीसवें अनु, इकतीसवें आर्टिकल, इकतीसवें अनुच्छेद से हटाकर इसे कहाँ पहुंचा दिया गया है, आपको के 300 के काम में इसको पहुंचा दिया गया है। इतनी बात आपको तो ये याद रखना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में, जो हम पढ़ चुके हैं उसको थोड़ा सा रिवाइज कर रहे हैं, जो हमें एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की बात करते हैं, जो वर्तमान में जो थे वो भी उतने ही थे और अब भी उतने ही हैं। तो बात करते हैं कितने हैं टोटल। तो राज्य के नीति तत्व की बात करते हैं तो आपको 36 से 51 जो आर्टिकल है इतने आपको देखने को मिलेंगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ठीक है। चलो, या सिद्धांत भी कह सकते हैं, तत्व भी कहते हैं इनके लिए। तो अब इनके अंतर के बारे में यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो अथवा क्वेश्चन ऐसे मिल सकता है कि मौलिक अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व के बीच संघर्ष की अवस्था का वर्णन करना है, या अथवा क्वेश्चन ऐसे मिल सकता है कि मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्व में जो प्रमुख अंतर है उसे स्पष्ट कीजिएगा। मतलब हमें अंतर बताना है, दोनों में डिफरेंस बनाना है, डिफरेंस है क्या, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं भी उत्तर के लिए। उत्तर, हमारे संविधान में मौलिक अधिकार के साथ एक और प्रमुख विशेषता है, भारत के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से इस तत्व को ग्रहण किया गया है। तो बात करते हैं जो मौलिक अधिकार हैं, ठीक है, वो हमने कहाँ से ले रखे हैं, वो हमने लिया है यूएसए से, मतलब अमेरिका से। अगर वही बात करें राज्य के नीति निर्देशक तत्व हमने कहाँ से लिए हैं, तो वो लिए हमने आयरलैंड के संविधान से।
मौलिक अधिकार कहाँ से लिए? यूएसए से, अमेरिका से। और हमने नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए? वो लिए हमने आयरलैंड के संविधान से। बात करते हैं भारतीय संविधान के निर्माताओं ने संविधान में केवल राज्य के संगठन की व्यवस्था एवं अधिकार पत्र का वर्णन ही नहीं किया है, वरन वह दिशा भी निश्चित कर दी है जिसकी ओर बढ़ने का प्रयत्न भविष्य में भारत की, भारत को क्या है करना है। क्योंकि राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं वो इसी पर आधारित है कि हमारा जो भारत है जैसे जैसे विकसित होता रहेगा, विकास हम बात करते हैं विकासशील देश से विकसित देश की ओर बढ़ता रहेगा, वैसे वैसे जो राज्य के नीति तत्व हैं वो क्या होते रहेंगे, लागू होते रहेंगे। ठीक है, अगली बात करते हैं, उन्हें मूल संविधान के अंतर्गत मान्यता दे दी जाएगी, मतलब मौलिक अधिकार बना दिए जाएंगे एक प्रकार से। ठीक है, अगली बात करते हैं, संविधान निर्माताओं का लक्ष्य भारत में लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना था और इसीलिए उन्होंने नीति निर्देशक तत्वों में ऐसी बातों का समावेश किया जिन्हें कार्य रूप में परिणत किए जाने पर लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना संभव हो सकती है। ठीक है, अगली बात करते हैं, मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्व यद्यपि इन दिनों का ही, इन दिनों का ही, इन दोनों का ही लक्ष्य भारत की प्रगति और भारतीय नागरिकों को विकास के अधिकतम अवसर प्रदान कराना है और इस दृष्टि से मूल अधिकार यदि साध्य हैं तो नीति निर्देशक तत्व क्या है, साधन है। ये साध्य हैं तो ये क्या है, साधन है, लेकिन परस्पर घनिष्ठ रूप से संबंधित होते हुए भी इन दोनों में निम्नलिखित महत्वपूर्ण अंतर हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, अब देखते हैं इनके अंतर कौन-कौन से हैं। तो मूल अधिकार न्याय योग्य हैं लेकिन नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं है। अगर हमारे मूल अधिकारों के साथ कोई भी गवर्नमेंट छेड़छाड़ करती है तो हम कहाँ जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत जा सकते हैं। अगर नीति निर्देशक तत्व अगर गवर्नमेंट लागू नहीं करती है तो हम सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट नहीं जा सकते। ठीक है, इसीलिए जो मूल अधिकार हैं वो न्याय योग्य होते हैं और नीति निर्देशक जो हैं वो न्याय योग्य नहीं होते हैं। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं थोड़ी सी थ्योरी के बारे में। तो मूल अधिकार और निर्देशक तत्वों में सबसे महत्वपूर्ण अंतर यह है कि मूल अधिकार न्याय योग्य होते हैं, अर्थात यदि कोई कानून किसी मूल अधिकार का उल्लंघन करता है तो अनुच्छेद 32 में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को अधिकार दिया गया है कि वे मूल अधिकारों का उल्लंघन करने वाले कानूनों को अवैध घोषित कर सकते हैं। लेकिन यदि कोई कानून निर्देश सिद्धांतों के प्रतिकूल है तो उसे अवैध नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि निर्देशक सिद्धांत पर संविधान ने उनके उल्लंघन पर कोई उपचार नहीं सुझाया है। इसी प्रकार मूल अधिकारों को कानूनी शक्ति प्राप्त है, लेकिन निर्देशक तत्वों को कानूनी शक्ति प्राप्त नहीं है, इन्हें तो जनमत का बल या फिर कह सकते हैं नैतिक शक्ति ही कहा जाता है। ठीक है, कि जिस प्रकार से अगर मूल अधिकार हैं वो तो हमारे अधिकार हैं मूल, और नीति निर्देशक जो हैं वो गवर्नमेंट चाहे लागू कर सकती है और चाहे लागू नहीं भी कर सकती है, उसके तहत हम न्यायालय के जाने के लिए बाध्य नहीं होंगे। ठीक है, अगली बात हैं, अब बात करते हैं दूसरा अंतर। मूल अधिकार निषेधात्मक हैं जबकि नीति निर्देशक तत्व क्या है, सकारात्मक है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि मूल अधिकार निषेधात्मक, अब ये अपनी तौर से मत समझना, आप लोग गवर्नमेंट हो, इस समय समझो कि अपने तुम लोग क्या हो, एक नेता हो, गवर्नमेंट हो, सीएम हो कहीं के, ठीक है, तो आपके लिए मूल अधिकार क्या होंगे, तो आप कहोगे निषेधात्मक होंगे, क्योंकि हम इन पर कुछ भी नहीं कर सकते, कोई संशोधन नहीं कर सकते, सॉरी संशोधन नहीं, सॉरी, कोई इनके ऊपर अपनी तरफ से हम कोई भी मूल अधिकार है उसको हम बाध्य नहीं कर सकते, मतलब उसको रोक नहीं सकते। मूल अधिकार क्या है, लोगों के अधिकार हैं, तो इसलिए राज्य इनके ऊपर हस्तक्षेप नहीं कर सकती, इसीलिए राज्य के तहत ये कैसे हैं, निषेधात्मक हैं। जबकि नीति निषेध जो हैं वो क्या है, सकारात्मक हैं। ये निषेधात्मक है और ये सकारात्मक है, क्योंकि गवर्नमेंट चाहे तो लागू कर सकती है और ना चाहे तो लागू नहीं कर सकती, और आप लोग कानून के बाद नहीं होंगे नीति निषेधों के अंतर्गत। ठीक है, वही बात यहाँ पर कही गई है। मूल अधिकार राज्य के लिए निषेधात्मक हैं, इनके द्वारा राज्य को कुछ काम न करने का आदेश दिया गया है। इसके विपरीत नीति तत्व नागरिकों के प्रति राज्य के कतिपय सकारात्मक उत्तरदायित्व हैं और राज्य से आशा की गई है कि वह नागरिकों के प्रति अपने इन दायित्वों को पूर्ण करेंगे। ठीक है, मगर पूर्ण करेंगे ये नहीं कि जबरदस्ती हम नहीं करा सकते, नागरिक जो हैं वो जबरदस्ती राज्य से नहीं करा सकते कि भाई ये ये योजना हमारे लिए क्यों नहीं निकाल रहे। ठीक है, तो ये बाध्य नहीं होते। ठीक है, अगली बात करते हैं, मूल अधिकार, मूल अधिकार नागरिकों के लिए हैं, नीति तत्व राज्य के लिए हैं, बिल्कुल सही। मूल अधिकार जो हैं उन पर पूरा अधिकार किसका होता है, नागरिकों का, और नीति तत्व जो होते हैं उन पर पूरा अधिकार किनका होता है, राज्य का होता है, सरकार का होता है। बात करते हैं निर्देशक तत्व एक प्रकार की, एक प्रकार से राज्य के लिए नैतिकता का सूत्र है, इसके द्वारा राज्य के प्रमुख कुछ आदर्श प्रस्तुत किए जाते हैं, जबकि मूल अधिकार नागरिकों के लिए होते हैं। वही बात यहाँ पर रिपीट कर दी गई। अब बात करते हैं चौथा अंतर कौन सा है, उसको देख लेते हैं। मूल अधिकारों द्वारा राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना की गई, जबकि नीति तत्वों के तत्वों का लक्ष्य आर्थिक लोकतंत्र और सामाजिक न्याय पर आधारित व्यवस्था की स्थापना करना है। ठीक है, एक बार फिर पढ़ो इसके लिए। मूल अधिकारों द्वारा राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना की गई, जबकि नीति निर्देशक तत्वों का लक्ष्य आर्थिक लोकतंत्र तथा सामाजिक न्याय पर आधारित व्यवस्था की स्थापना करना है, यह राज्य का कर्तव्य होगा, ठीक है, मगर हम लागू करवा नहीं सकते। अगले बात करते हैं, सर्वोच्च न्यायालय ने एक निर्णय में इस बात पर बल दिया कि मूल अधिकार और निर्देशक तत्व में कानूनी दृष्टि से मूल अधिकारों को उच्च स्थिति प्राप्त है। मूल बात यह है कि नीति तत्वों को न्याय योग्य स्थिति प्रदान नहीं की गई है और तथा यह बात मूल अधिकारों को निर्देशक तत्वों की तुलना में उच्च स्थिति प्रदान करा देती है। तो इस प्रकार से मूल अधिकार नीति तत्व क्या होते हैं, उच्च होते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट में कहा था, मगर बाद में सुप्रीम कोर्ट के तहत क्या कहा गया, दोनों की दोनों क्या है, समान है, इस प्रकार से बाद में कहा गया, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 16 जो था वो हमारा समाप्त होता है। हमने मूल अधिकार और राज्य के नीति तत्वों में अंतर को देखा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे क्वेश्चन नंबर 17 के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।